जाता हूं कुछ दिन पहले एक वीडियो वाइरल हो गया था जिसमें एक इनसान में वाइल डेलिगेशन्स नैशनल कॉन्फरेंस और इसकी लीडर्शिप के बारे में बहुत वहिया डेरोग्रेट्री टर्म्स इस्तिमाल किये ने तब तब से अभी तक हमने ऑफिशली इस पे प्रिपेर कर रहे थे एक लीगल रेस्पॉंस आज हमारा लीगल रेस्पॉंस तयार हो गया उस पे डिरेक्शन भी आ गई है तो उसी सिल्सले में मैं आप को यह बोला चाहता था कि चीफ जुडिशनल मेंस्टरी स्रीन नगर का ओर्डर आ जाया है जिसमें उन्होंने कॉग और जो आगे उस पे एक्शन होगा वो और ने डिरेक्ट किया है कंसर्ण पुली स्टेशन को और और यह वोफूल देर विल बी जिस तरीके का जो एलिगेशन लगी है उस पे जबर्दस तरीके में पुलीस की कारवाई तो बात करते हैं एलिगेशन की आप पी आपने यह न आपको नाम तो आपने मेंचन नहीं किया मैंने वहीं बोला यह नाम लिखा हुआ है यहां पर कंप्लेइनन्ट है नासर असलमवानी एक्यूजड है यहां पर संदीप मावा यह ओडर है चीफ जूडिशल मेजिस्ट्रेट स्री निगेशन लगाई थी जो दिगज लीडर है एंसी के उन पर लगाई गई थी क्या उन्होंने भी जैसे संदीप मावा ने उनको तनकीद का निशाना बनाया उन्होंने कोई रिट यहां पर नहीं किया भी तेखिए यह यह कॉंप्लेइनन्ट है कि ही विल रिप्रेजेंट तो होल पार्टी पीसी आपको यह समझ लेना चाहिए और मुझे नहीं लगता है अब यह मसला कोर्ट में चला गया है तो आज यहां आपके आने का मकसद यही था आपको बुलाने का मकसद यही था कि आपको हम जो है इनफॉर्म करें कि हमने एक लीगल रिकोर्स किया है हमने कोई शड़क पे चलते हुए कोई बंदा हमारा एक प्रापर शिस्टम में हम बेख कर रहे थे अपना लीगल रिस्पोंस मलब कोई पथर मारेगा हम आप उसको पथर नहीं मारें हम तरीके से जाएंगे और हमारा तरीका यही है लीगल रिसपोंस अब जो आगे होगा इंचाला वो उन्हों कोट कारवाई पर औरमी क करना है तो यही जानना चाहता हूँ क्या यह एफिलेशन इसकी कभी थी एंसी के साथ संधी मामा की मुझे नहीं पता है I have no idea